Assalam-u-alaikum एवरीवन, आज मैं आपसे SHARE करूंगी crispy chicken की रेसिपी। ये वो रेसिपी है, मैं यकीन से कहती हूँ जब आप इसको एक बार खुद ट्राई करेंगे तो KFC को भूल जाएंगे। बहुत ज़बरदस्त ये बनकर तैयार होते हैं। वीडियो में मैं आपसे बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स SHARE करूँगी, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं Chicken Leg Pieces, तकरीबन 8 से 10 मैंने यहाँ पे लेग पीस लिए हैं। इनकी हम कटिंग करेंगे। तो सेंटर से इस तरह से इसे कट करेंगे। बस हल्का सा कट लगाइएगा ताकि ये हड्डी से अलग ना हो। ये देखें, इस तरह से खोल लेना है आपने सारे लेग पीसेस को। तो सारे चिकन के पीसेस को इसी तरह आपने कट कर लेना है। अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप में मैंने बाउल ले लिया है जिसमें मैंने 3 से 4 Glass पानी ऐड कर लिया था। इसमें हम नमक ऐड करेंगे 2 tbsp और सिरका शामिल करेंगे हाफ कप के करीब। इसमें हम चिकन ऐड कर लेंगे। ये एक टाइप की चिकन की Marination है। इस तरह करने से किसी भी तरह का गोश्त अच्छे से साफ़ हो जाता है, ख़ास करके चिकन। इसके अलावा जब हम इसको फ्राई करेंगे स्पाइसेस वगैरह लगाने के बाद, तो एक तो ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाएगा, दूसरा ये बहुत जूसी रहेगा, ये खुश्क नहीं होगा। तो ये स्टेप ज़रूर करें, मेरी रिकमेंडेशन है। अब चिकन को हम तकरीबन आधे घंटे के लिए इसमें छोड़ देंगे। तो आधा घंटा होने के बाद ये देखिए पानी पिंक सा हो चुका है, क्योंकि लेग पीसेस का जितना भी ब्लड है वो सारा पानी में आ गया है। चिकन को आपने अच्छे से साफ़ पानी में अब धो लेना है। ये देखें कितना सफ़ेद सा चिकन हो गया है। अब अगला स्टेप है इसकी Marination करने का। मैं अलग बाउल में सबसे पहले इसकी Marination रेडी कर लूँगी। 1 कप के करीब मैंने दूध लिया है, बॉयल हुआ दूध लेना है, लेकिन ठंडा होना चाहिए, गर्म नहीं। इसमें हम 4 tbsp के करीब Lemon Juice ऐड करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे 1 tbsp। एक अंडा शामिल करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक हाफ टी स्पून, सुर्ख पिसी मिर्च ऐड करेंगे 1 टीस्पून, सोया सॉस ऐड करेंगे 1 टीस्पून, साथ ही चिली सॉस ऐड करेंगे 1 टीस्पून। अब हम इन सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आपने इन सारे लेग पीसेस पर ये डाल देना है। अच्छे से लेग पीसेस पर आपने ये मसाला लगाना है और फिर इसे तकरीबन 30 मिनट के लिए ज़रूर मैरिनेट करके रखना है।
अब इस दौरान हम चिकन के ऊपर की कोटिंग को रेडी कर लेंगे। इसके लिए मैंने एक बाउल में मैदा लिया है तकरीबन तीन कप। इसमें हम फ्लेवर के लिए लहसुन का पाउडर शामिल करेंगे वन फोर्थ टी स्पून, नमक ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून, सुर्ख पिसी मिर्च ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून। इन तीनों को हम मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आधा घंटा हो चुका है। अब हम चिकन का एक एक पीस लेंगे और इसे मैदे में अच्छे से कोट कर लेंगे। अच्छे से दबा दबा कर आपने कोट करना है इस तरह से। ये देखें, फिर आपने इसे छटकना है जिससे कि सारा एक्सेसिव मैदा उतर जाएगा। इससे हमारे क्रम्स वाज़ेह होकर सामने आएंगे। फिर इसे हम पानी में डिप करेंगे। रूम टेम्परेचर पर मैंने पानी लिया है, ठंडा पानी नहीं लेंगे, नॉर्मल टैप का पानी है ये। फिर हम इसे पानी से निकाल कर अगेन मैदे में डाल देंगे और कोट कर लेंगे। याद रखिएगा, आपकी उंगलियां चिकन को टच नहीं करें वरना सारी कोटिंग उतर जाएगी। आपकी उंगलियों और चिकन के दरमियान मैदा होना चाहिए। फिर से इसी तरह आपने इसे छटकना है, इससे बहुत ही वाज़ेह क्रम्स बनेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से क्रम्स बने हैं। अब इसको हम फ्राई कर लेते हैं। जैसे जैसे हम इनको बनाएंगे फ़ौरन से ही इसे फ्राई कर लेंगे। आपने इनको बनाकर रखना नहीं वरना इसके क्रम्स ख़त्म हो जाएंगे। बनाकर फ़ौरन से इसे फ्राई कर लेना है। ऑयल को पहले हम मीडियम टू लो फ्लेम पर गर्म करेंगे। जब ऑयल में बबल्स आ जाएंगे तो यही राइट टाइम है चिकन डालने का। आपने लेग पीसेस को इस तरह से फ्राई कर लेना है। फ्राई करते दौरान आपने फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। ऑयल का टेम्परेचर खासा गर्म होना चाहिए ताकि जाते साथ ही क्रम्स सेट हो जाएं। तकरीबन इसे 10 से 12 मिनट लगेंगे फ्राई होने में। तो ये देखिए KFC से कहीं ज़्यादा हेल्दी और यमी chicken leg piece ready हैं। आप लोग भी इस ईद पर ये KFC style chicken बनाएं और इंजॉय करें। बस इसी तरह से हम सारे लेग पीसेस को फ्राई कर लेंगे। एक बार मेरी इस रेसिपी को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा और मुझे फीडबैक देना मत भूलिएगा। सेम इसी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ अगर आप ये KFC chicken बनाएंगे तो आपका चिकन KFC से कहीं ज़्यादा हेल्दी और यमी बनेगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो LIKE और SHARE करना मत भूलिएगा और अगर Channel पर नए हैं तो Channel को SUBSCRIBE भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।